नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में और मैं हूँ आपकी सांत पूजा निर्देश दिये हैं, डियम ने संमधित अधिकारियों को ये भी निर्देश दिये के छोटे इस्तर पर जो भी अवैद अतिकर्मन सडको की किनारे, सरकारी भूमी और वन भूमी पर किये गए हैं, संमधित अधिकारी स्वयम अपने इस्तर से 15 अगस तक हटाने का हाई पावर कमेटी की रिपोर्ट की बाद वेब क्रॉस से काम छील लिया है नगर निगम को रानी बाग में विदुत शब्दाग्रह बनाने के लिए शासन ने 2.71 करोड रुपे दिये और 24 जनवरी 2021 को काम पूरा करना था निगम ने कमपनी को काम पूरा करने के लिए 3 बार मौका दिया सीमा बढ़ाने के बाद भी कमपनी ने काम पूरा नहीं गया अंतिन समय सीमा 30 अप्रेल 2023 भी समाप्त हो गए और अब ये काम नगर निगम जल्द दूसरी कमपनी से पूरा करवाएगा रूषणा के तहत ये बन रहा था विगत तीन वर्सों में कारीदाई संस्ता वेबकॉस द्वारा उसका निर्माण पूरा नहीं किया गिया उस समय पूर वह स्तरीम इरिक्ष्ण में पाये गया कि उसमें कारी अभी पूर्ण होने में लगता है कि कारेदाई संस्ता की रुची नहीं है इस संबंद में फिर नगरायक द्वारा एक जास समीती बनाई गई थी जो उसके इलेक्रिकल पार्ट को फनेस पार्ट को देखने के लिए बनाई थी उसकी रिपोर्ट आ ग करने के लिए वर्तमान में कारवाई जारी है इसके अलावा ट्रेंचिंग ग्राउंड यानि की डंपिंग ग्राउंड जो कुड़ा सहर का सब जगे से जाता है वर्तमान में लगभग सब्सक्राइब ग्राइब वर्तमान देखने का सब्सक्राइब जगे रहा है कि उत्रहा अच्छा उनकी परफॉर्मेंस नहीं रहती है क्योंकि आदियों की सेलिविलटी कम है और इसलिए मैं थुढ़ा सा कुछ एड़वांस प्लांट लगाना चाहता हूँ वर्तवान इसके लिए 17-18 क्रोड रुपिया यहां पर वर्तमान में धाई साल से पड़ा है लेकिन उसकी बात देता है कि केवल कंपोस्ट प्रांट इत्यादी ही लगाना है जाता कि डीप्यार सुकृत है वर्तमान में मेरे द्वारा पत्राचार किया गया एंटी पीसी को एंटी पीसी की एक सबसेडियरी एंवी वी एन तो उनके द्वारा इसमें रुची दिखाई गई है और पूरे भारत वर्स में एंटी पीसी वर्तमान में कूडे से चार कूल बनाने का कारी करी जो की फरनेसेस में काम आ जाता हूँ जिसकी केलरिफिक हाई होत सुर्ण्थरी जी, स्रीमान पॉसकर सिंटामी जी जल्दी मुलाकात करूँगा, और मुलाकात के बाद हम लोग एकえば उस संस्ता से NON Binding Agreement करेंगे, और फिर Binding Administration करेंगे, वर्तमान में उसमें कारी जारी है अगर ये कारी सिद्धों जाता है और हम लोग उसमें सेलेक्ट हो जाते हैं तो मैं समझता हूं कि एक उत्राखंड में का वेस्टू चारकोल वेस्टू इनर्जी का एक बहुत बड़ा उथाराण यह होगा इसी के साथ ही आपको बता दे उत्राखंड में टेट्रा पैक दूद और दुग्द पदार्थू का सालाना 100 करोड का कारोबार होता है अब तक इस कारोबार में अमूल मदर डेरी का कबजा था और पहली बार उत्राखंड सैकारी दुग्द फेडरेशन ने टेट्रा पैक में आचल दूद छाच लसी को बाजार में उतारा है सरकार ने पाच वर्षों में कुल कारोबार का 20 प्रतीशत लक्ष हासिल करनी की योजना बनाई है आचल की प्रबंधक निर्देशक जैदीप अरोडा का कहना है कि राज्ज में 500 आचल कैफे और मिलकबूद बनाई जाने है जिन्हें नीजी हातों में दिया जाएगा हम लोगोंने भी सेल की है बर अच्छक परणा हम लोगा को प्राप्थ हुए है इसे कार अभी रिसेंटली हम लोगों ने हाइभी हाई शैल्फ लाइफ प्रदेश पर में लगवक आच पाच सो आचल कैफे और मिल्क बूट स्थापित करेंगे इस कड़ी में अभी तक लगवक हमारे 20-25 अभी हम लोग स्थापित कर चुके हैं और वागे कुछ अभी पाइपलाइन के अंदर है तो इसमें प्लैनिंग हमारी यह है कि आचल कैफे और मिल्क बूट जो हम इस्टैबलिश करेंगे वह हम आउट्सोर्स करेंगे और किसी प्राइविट रक्ति को देंगे जो उसको चलाएगा और साथ ही हम लोग उने अभी जो डिस्टिबूशन सिस्टम है इसको भी कुछ परिवर्तन करने के हमारे प्लैनिंग चल रही है जिसमें हम लोग अभी कुछ डिस्टिबूटर्स और डिलर्स भी बनाएंगे अभी हम लोग प्रतम चरण के अंदर लेरादून में और अदम कुछ कमिया नहीं है तो इस कमी को सुधार करने के लिए हम लोग अभी बड़े प्रेवाने पर ब्रैंडिंग और सेल्स प्रमोशन की एक्टिविटीज हम लोग अभी करने वाले हैं और एक दो मेने के अंदर हम लोग चीज को स्टार्ट करेंगे इस पर हम लोग कंजूमर् अचल हमारे स्टेट का ब्रैंड है हम लोग डेली मिल कलेक्शन कर रहे हैं जबकि जो जो दूसरे ब्रैंड अन्ने ब्रैंड जो आ रहे हैं वो लगवक दो दिन कुराना दूद हम लोग को यह सप्लाई करते हैं तो यह जो चीज है यह हम कंजूमर्स को बताएंगे और उनक यह थी हमारे समदाता दीपक अधिकारी की रिपोर्ट बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे हैं जेजेन न्यूस के साथ धन्यवाद